नमस्कार आप देख रहे हैं दक्राइम एक्स्प्रेस मैं हूँ आपके साथ सत्यम सिंगानिया दोस्तों आज मैं आपको लिमका बुक आफ वर्ल रिकॉर्ड और गिनीज बुक आफ वर्ल रिकॉर्ड में दर्च हिंदुस्तान का सबसे बड़ा राज उत्तर परदेश में इस चाहिए और खुसी होना चाहिए तो चलिए हम आपको दिखाते हैं हिंदुस्तान का और पूरे बिस्व का रिकॉर्ड जगह तो दोस्तों कि देखिए यहीं है गोरखपूर हम आपको अब यहां से सारे गेट मैं आपको दिखाऊंगा गेट नमबर एक नमबर दो से लेकर नमबर साथ तक यह में रोड ऐस्के सामने का रोड है आप देखें यहां कभी आपने जारा देख सकते हैं कि नहीं है से संबस्टे में रोड़ देखिए गेट नमबर एक है जो आप वीडियो में देख रहे हैं इस पे लिखा गेट नमबर एक गुरकपूर रेलवेश्य श स्वागत है है तो यहीं है गेट नंबर एक हम आपको अब पूरे से श्टेशन के अमें आपक़ द्रिश से दिखाऊँंगा देखिया है अब फ्रुद देख सकते हैं छीजों को कि देखे यहाँ पे फार्किंग की पूरा विवस्ता है हर तरीके से कि एक इसे को किसी परकार कोई दिक्क्यत नहीं हो आप देख सकते हैं यहां पर यहां खाना जा रहा हुआ कि देखें कितना खुबसूरत यह श्टेशन है कि देखें गेट नमबर एक है मैं आपको इधर का विद्रिश्ट दिखा रहा हूं हुआ है कि दोस्तों यहीं है रेलवे एस्टेशन रेल holistic जो की लिम्का भूट ऑफ वर्क आपट ऊपोडब डिंस अवियन और इतका कि यहां आप देख सकते हैं हम आपको रिख्द्रिक्द्री आरिंदर रहा हैं देखें कितना लंबा एप एस्टेशन है किितना बड़ श्टेशन है आप देखिए किसे कि ना खुंसूरत सारे बताएंगे तो दोस्तों यहीं है गुरखपूर का रेल्वे स्टेशन इसकी बहुत सारी बिसेस्ताएं भी हम आपको सारी चीजे बताएंगे अब देखिए यहां पे लिखा हुआ प्रवेश द्वार अंदर कितना साफ और सुरक्षित जगह है यहां सखा का रियाला है कि यहां पे कार पार्किंग भाइक पार्किंग ट्यंपू पार्किंग से वी चीजी की विवस्ता है आप देख सकते हैं तो देखिए इसाम का समय है इसलिए आपको ऐसे दिख रहा होगा लेकिन मैं फिर भी कोशिज़ करूआ कि आपको सारे चीज़े देखा सको देखें यहाँ पर यहाँ गेट नमबब 2 है कि यहाँ देखिए यहाँ बाईक पार्किंग है हैं आप यहाँ देखे ए स्टेशन का स्वरूप इधर आपको बाइक पार्किंग मिलेगा पुरा सुरक्षित सुब्यवस्थित पुरा आपको अप्ष्टेशन दिखेगा आप यहां देखिए कि इतना बड़े एक्षवरों में लिखा हुआ है अब गुरकपुर रेलवे स्टेशन अब रेलवे स्टेशन पर आपका हाथ दिख स्वागत है देखिए यहां पर आपको यह पूल है जो कि इलेक्ट्रिक श्टियर्स है हैं यहां पर आप देख सकते हैं तो दोस्तों मैंने आपको गेट नमर दो भी बताया चलिए हम आपको नमर तीन भी दिखाएंगे देखिए स्टेशन जो है कि इतना बढ़िया स्वरूप है इसका आपको आपको आगे सहरे शीव बताते रहेंगे देखिए कि इतना साप सफाई का यहां पर विवस्ता है अभी इस उतर परदेश के लहाल मुक्वंत्री कि स्रीयोगी आदित नात जी है आप देखिए यहां पर यह सो में लगाया गया है ट्रेंट कि दिखिए कितना बड़ा स्वरूप है आपको फिल पीछी का स्वरूप हम आपको दिखा रहें देखिए यहीं है उरकपूर का रेलवे स्टेशन कि देखिए यहां कार पार्किंग भी है यहां कार पार्किंग लिखा हुआ है सामने में वहाँ पर दोस्तों यहीं है गुरकपूर का रेलवे स्टेशन हम आपको बताना चाहेंगे कि कि 1930 में यह शुरू हुआ था ओपेन हुआ था 1930 में और इसका बहुत बड़ा इतिहांस भी है आप देखिए सामने में हम आपको सारी चीज़े दिखाएंगे इंडियन डेलवे द्वारा पेन हुआ था इंडियन डेलवे द्वारा 1930 में देखिए एस्टेशन का स्वरूप कि इतना चमकता हुआ इस्टेशन आपको नजर आएगा कि यहीं है गोरखपूर का गोरखपूर का रेलवे इस्टेशन जो नौर्थ इस्टन डेलवे द्वारा ऑपरेट किया जाता है यहां कि और बहुत सारी चीजे भी हैं जो हम आपको दिखाएंगे आप यहां पे देख स देखिए यहां पे सजाया गया है यहां पे ट्रेन को काफी संदरता फुर्वक्त हम आपको सारे चीजे बता हैं देखिए अभी साम का समय है जिसके करन थोड़ा सा आपको दिख्यात हो सकता है देखने में लेकिन आप इस स्टेशन को देख सकते हैं यही है गोरखपूर का लोग जो हैं बैठे हुए हैं कितना सुंदर ए रेल्वेय स्टेशन है कि दुनिया का पूरे बिश्व का सबसे बड़ा रेल्वेय स्टेशन है यह गेट नमबर थ्री है आप देख सकते हैं और यहां देखिए यहां यह रेल्वेय स्टेशन फिर इधर ब्रीज का विवस्ता है हम आपको ब्रीज के ऊपर से भी सब नजारा दिखाएंगे कि दोस्तों यहां डबल इल्यक्टिक लाइन भी है कि देखिए रेल्वेय स्टेशन को आप भी कि अब बहुत सारे दुकाने भी हैं लोग अपने ज़रुरत के अंसार समगरी खरीते हैं और सुरक्षा का पुरा कड़ा इंतिजाम है यहां पे आप सारी चीजे देख सकते हैं कि अपर ब्रीज है हम वहां सभी आपको दिखाएंगे यहां पे सारे चीजें बहुत ही शुरक्षित और सुब्यवस्तित हैं गेट नंबर पांच है देखिए गेट नंबर पांच यहां पे टोटल साथ गेट हैं कि और यह स्टेशन का मजारा है हम आपको रिखा रहे हैं अब कि देखिए आपको चारों तरफ लोग बैठे हुए हैं अपने अपने टेन का प्रतिक्षा कर रहे हैं कि क्लिए यहां पर कार पार्किंग टेम्पू अश्टेयन बस पार्किंग सारी चीजे का विवस्ता है आपको कहां जाना है देखिए यहां पर इस्टेशन के पास ही बाहर में पी एडियु to 144 भी हा जो आप सामने में देख रहा हैं इधर भी कारपार्पार्किंग हम आपको गेट नमबर छे बीúblic तक ला चुक के हैं इसपर नमद थी हैँ आप यहांसे देख सकते हैं तो बेत goose कन जा रहा है यहां पे पा양से की जो अपना अलग पहश्यान है इस रेलवे स्टेशन का अचली अब हम आपको प्लैटफर्म का नजारा दिखाते हैं कि प्लैटफर्म कैसा दिखता है यह है आपका गुरभपूर रेलवे स्टेशन का अंदर का नजारा जो आप देख सकते हैं यहां पर पूरा कितना इंतिजाम है कितना बढ़ियां ब्यवस्था है यहां पर आप सुरक्षा का इंतिजाम देख सकते हैं कि पुरा कड़ा इंतिजाम है को लेकर हो या किसी भी प्रकार का सुरक्षा की बात की जाए तो गो रख पूर रेलवे स्टेशन यह देखिए यहाँ पे हम आपको अंदर का नजारा दिखा रहा है देखिए यह प्लैटफर्म जो है पूरे बिस्व का सबसे बड़ा सबसे लंबा प्लैटफर्म है गोरख कुर रेलवेस्टेशन का जो की गिनिज बूक आफ वाल रिक लिक और लिमका बूक आफ वाल रिकॉर्ड में दर्ज है रेलवेस्टेशन देखिए साप सफाई कितना अच्छा है पूरा चमकता हुआ स्टेशन आपको दिखेगा यहाँ पे चारों तरफ कहीं आपको कुछ गंदगी नहीं दिखाई दे देखें यहाँ पे साप सफाई का बहुत ज्यादा ध्यान रखा जाता है हमेशा यहाँ पे पुछा लगते रहता है तो चलिए हम आपको दिखाते हैं गेट नमबर साथ को आपको ट्रैक भी दिखाते हैं एक बार में एक प्लेटफॉर्म पे दो ट्रेने खड़ी होती है द इतना लंबा एक रेलवे ट्रैक है कि इतना बड़ा एक प्लेटफॉर्म है कि भी शुका सबसे लंबा प्लेटफॉर्म गोरख पूर रेलवे स्टेशन है कि यहां का स्टेशन कोड़ जो है जी के पी है अब देखिए यहां पे स्टेंड की बहुत सुरक्षित और पुखता इंतिजाम है यहां कि देखिए मैं आपको ट्रैक की नजारा दिखा रहा हूं कि आप यहां देखिए प्लेटफॉर्म पे जाने का रास्ता भी बना हुआ है यहां पे रेड़ वाइट कलर से लिखा हुआ है प्लेटफॉर्ट नमबर 3456789 तक जाने का रास्ता इदर से देखिए ब्रीज जो है कि दोस्तों दिखाने का मेरा मक्सिद है कि अगर आप यहां आ नहीं सकते हैं तो आप हमारे वीडियो के माध्यम से पूरे इस देश के राष्ट के लोगों तक पहुंचना चाहिए क्योंकि अपने पास जो है उस पे गर्व होना चाहिए दुखी नहीं होना चाहिए क्योंकि यह भारत की बहुत बड़ी उपलवदी भी है क्योंकि जीश जीश का नाम लिमका बुक आफ वर्ल रिकॉर्ड और गिनिज बुक आफ वर्ल रिकॉर्ड में दर्ज है वह बहुत बड़ी बात है हम सभी के लिए इससे हम सभी को खुस होना चाहिए अपने राष्ट कि देखिए यहां पर ट्रेन आया है और साउंड की द्वारा सब बताया जाता है पुरे स्टेशन पर कहीं भी किसी कोई दिक्यत नहीं होता है तो हम आपको दोस्तों आप दिखाएंगे गेट नमबर साथ कि आप हर गेट से आप बाहर निकल सकते हैं गेट नमबर एक हो दो हो तीन हो चार हो पांच हो छे हो यह साथ हो आप जहां भी आएं आपको कहीं कोई दिक्यत नहीं होगा मैंने इस वीडियो के अंदर सारी शीजे मैं आपको बताया हूं कहां पर क्या है में गेट भी मैं आपको दिखाया हूं देखिए दोस्तों यह गेट नमबर साथ है यह यहां पर जो आप देख रहे हैं आप यहां से पस आउट हो सकते हैं कि अगर कि अगर कि दोस्तों आपको जो वीडियो में हरा पोड जो दिखाई दे रहा है यहीं है गेट नमबर साथ आप यहां पर कि इतना अच्छा ची लिखा हुआ है थैंक्स विजिट अगें कि यह कितना सुंदर दृष है इसे स्टेशन का यह गेट नमबर साथ है मैं आपको गेट नमबर एक से साथ तक दिखाया गेट नमबर साथ का स्वरूप है अब आपको में बिरीज से उपर का दिरीश दिखाऊंगा कि ओ द्रीश कैसे दिखता है चलिए हम आपको दिखाते हैं कि अब हुआ है कि यह एक किमें और सा थाएपृत्ड आपकों में जोका दुकान में प्रातिक्षाने किताबस की परभी ले कंकृ माल और भौशारी समग्री में त क्यां प्रतिक्षालय यहां पे लोग अपना प्रेन का प्रतिक्षा करते हैं कितना सुंदर बनाहुआ है आप यहां का विद्रिश्य आप देख सकते हैं यह देखिए साम का नजारा है इस railway station का कि इसलिए इस station का नाम गिनिज बूंट फॉल् antim और लिमक्र उफॉल रिकॉर्ड में दर्ज है आप देखिये साम का नजाराइस से चेशन का कितना खुबसुरत दिखा है आप देख सकते हैं देखिये ए गोरखपुर रेलबे इस्टेशन का भब्बे पॉन दिरीश आप देख सकते हैं कि अि यह हो अ कि इस्टेशन के बाहर का आप दिरिश देखिए गुरखपूर की खुबसूरती है अब देखिए यहां पे गेट नंबर चार के पास एटीम का विवस्ता है यहां पे आप देख सकते हैं यहां पे यहां पे कुछ फूड इउनिट हैं फास्ट पूड का आप देख सकते हैं यह अभी आप बाहर का मापको नजारा दिखा रहा हैं अब हमको हम आपको दिखाएंगे मेन ब्रीज से उपर का स्वरूप इस प्लैटफॉर्म का देखिए गोरख प्रजेक्शन लिखा हुआ है सामने में कितना सुंदर दिरिश्य है इस स्टेशन का आप देख सकते हैं मैं आपको गेट नंबर चार के पास से लेफ्ट और राइट का नजारा मैं आपको दिखा रहा हूं देखिए कितना भव्य दिख रहा है रेलवे स्टेशन तो अब हम आपको ब्रीज से सारे चीचे दिखाएंगे तो आई आप देखिए सामने में आपके इस लेटर वाला स्टेर से मैं इस पर चड़ गया हूं मैं वह भी आपको दिखा रहा हूं जाने का है और स्टेर साब देखिए तो देखिए कितना सुझचित रेलवे स्टेशन है अगा है अगा है अगा है वाकई यह गिनीच बुक आफ फॉल डिकॉर्ड में दर्ज होना भी चाहिए था और है भी इसे बहुत गर्व की बात है हम सभी को वाईए हम आपको दिखाते हैं उपर का स्वारूप दोस्तों यह है आपको ब्रीज है अस्टेशन के रेलवे इस पार से उस पार जाने का यह रैक है हम आपको यहां पे दिखाएंगे सारी चीजें आप यहां से देख सकते हैं हम आपको दिख्या रहे हैं आप देखिए कितना लंबा यह प्लैटफॉर्म है यह बाहर का विव आप देख रहे हैं है अई आएव आपको इस साइड का भी वह में दिखाते हैं देखिए कितना लंबा यह प्लैटफॉर्म है यहां पर दोस्तों यहां पर दस प्लैटफॉर्म हैं और अठाइस ट्रैक हैं एक रेल्वे स्टेशन का आप देखिए उपर का दिरिश्य है नौर्थ इस्टन डेलवे जोन में आता है गोरकपुर रेलवे एस्टेशन की पाचान देश के साथ साथ दुनिया के सबसे बड़े एस्टेशन के रूप में होता है क्योंकि यहां 20 लंबा प्लैटफर्म है जिसका उद्गाटन 6 अक्टूबर 2013 में किया जा अगया था दोस्तों देखिए कितना कि ज्यादा कि सुंदर है कि यहां पे 10 प्लैटफर्म है और बहुत बड़ी भूपलबदी भी है भारत के लिए जो की recorded चीज़ है खारत क्या पुरे विश्व के इतिहास में दर्ज है दोस्तों यहां पे 10 लेटफर्म आप देखिए आप एक एक करके जाएंगे तो आप 10 नमबर प्लेटफॉर्म तक 910 तक आप पहुँच सकते हैं और दोस्तों हम आपको यह भी बताना चाहेंगे कि सबसे बड़ी बात यह है कि इसे सेशन के प्लेटफॉर्म की लंबाई 1366 मीटर है जो लगभग 4483 फिट है तो यहीं हैं बाहर का सवरूप हम आपको इधर का भी सवरूप दिखा रहे हैं देखिए पूरफ साइड हो गया देखिए पस्चिन साइड का नजारा है आप देखिए कितना सुन्दर प्लेटफॉर्म है यहां पे हर चीज का बहुत अच्छे तरीके से विवस्ता है कहें भी किसी को कोई प्रोब्लम नहीं है क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि पूरे बिसुप के इतिहास में नाम दर्ज गोरकपूर रेलवे स्टेशन एक बहुत पहचान बनाता है पूरे इस राष्ट के लोगों के लिए तो दोस्तो आप इस इसको जरूर देखें अगर आप नहीं आ सकते हैं देखने तो कम से कम इस वीडियो के माध्यम से आप इस इसको जाने समझे देखें क्योंकि यहीं रेलवे स्टेशन है यहीं प्लैटफर्म है जिसका गिनिज बुक आफ वॉल रिकॉर्ड और लिमका ब भारत ही नहीं बलकि पूरे 20 में इसका पाशान है अब देख सकते हैं अभी साम का नजारा है आपको बहुत खुब्सूरत देखने को मिलेगा पूरा रंगीन दिकाई देगा रेलवे स्टेशन गोरफ पूर रेलवे स्टेशन है तो दोस्तों इसी के साथ बने रहे हैं आप हमारे चैनल पर हमारे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें सेयर करें बहुत बहुत धन्यवाद आपका